मी कोणाचे ऐकले नाही। मैंने किसी की बात नहीं सुनी। I have not heard anyone's saying. हृदयात प्रेम पूर आला होता। ठीक है, जो दिल है वो पूरा प्यार से भर आया था। The heart was overwhelmed by love. तो नदी नाल्यास थोडीच भीक घालणार। ठीक है, जिसके दिल में प्यार उभरता है तो वो थोड़ी नदी नालों से डरता है, है ना, right. The person who got overwhelmed with love, he never fears of rivers and all that. Naveen coat बांधून घेऊन मी निघालो। नया कोट को पैक करके मैं निकल गया, राइट। मैं निकल पड़ा, नॉट निकल गया, मैं निकल पड़ा। By wrapping new coat I started. पंख असते तर एकदम उडून गेलो असतो। ठीक है, अगर मेरे पंख होते तो मैं सीधा उड़ के चला गया होता। If I would had wings then I would have flied and went. चालण्याचे श्रमच वाटत नव्हते। ठीक है, चलने का कुछ भी ऐसा मेहनत नहीं लग रहा था। Walking was not like having any pressure. It सुख स्वप्नात दंग होतो। ठीक है, कैसे था वो? एकदम सपने में, अच्छा सपने में वो एकदम डूब गया था, दंग हो गया था, डूब गया था। He was dipped into good dreams, good thoughts. आईला किती आनंद होईल या कल्पनेत मी होतो। मम्मी को कितना अच्छा लगेगा, कितना मज़ा आएगा, कितना अच्छा लगेगा, वो सोच के ही वो खुश हो रहा था। एक नानेटी माझ्या पायाजवळून उडी मारून गेली। ठीक है, एक तरीके का मच्छी होता है तो वो उसके पैर के पास से गुजर गया। नानेटी म्हणून एक सापाचा प्रकार आहे। ठीक है, तो क्या है, नानेटी एक सांप का प्रकार है। तिचा हिरवा रंग असतो, उसका क्या है, हिरवा रंग रहता है उसका। नानेटी उड़िया मारत जाते। नानेटी कैसा चलता है, वो उड़ी मार मार के चलता है। ठीक है, तो आपको दिखाने के लिए देखिए ये है नानेटी सांप, देख रहे हो। ठीक है, तो इस तरीके से ये सांप होते हैं और ये कैसे उड़ उड़ के चलते हैं। हाँ, तो ये नानेटी सांप है।
राइट, तो नानेटी उड्या मारत जाते, उड़ उड़ के चलता है। मला जरा भीती वाटली, फिर मुझे थोड़ा डर लगा। I got feared. जपून चालू लागलो, फिर मैं थोड़ा आराम से संभल के चलने लग गया। पीसीच्या पाऱ्या धुडती भरून वाहत होत्या। ठीक है, जो नदी थी वो कैसे थी, एकदम भर भर के जा रही थी, भर के चल रही थी। त्याच्या पाण्याला ओढ फार, अब इतना मतलब खींच के लेके जाने जितना उसमें ताकत था। काय करायचे, आईचे नाव घेतले व शिरलो पाण्यात। ठीक है, अब वो खींच के लेके जा रहा है, फिर भी मम्मी का नाम लिया और मैं पानी में उतर गया। हातात काठी होती, हाथ में क्या था, लकड़ी था। पुढे काठी टाकवायची व मग पाऊल टाकवायचे। ठीक है, पहले आगे क्या करने का, लकड़ी डालने का, फिर उसके ऊपर अपना पैर रखने का, ताकि कहीं पे भी मतलब एक खोल कितना है वो समझ में आएगा और कुछ रहेगा तो भी वो हट जाएगा। ठीक है, मी वाहून जाण्याच्या बेतात होतो। ठीक है, अब इतनी ऐसा कगार पे था कि बस अभी मैं पानी के साथ बह जाऊंगा, परंतु कसा बसा बाहर आलो, बस फिर कैसे वैसे मैं बाहर आ गया। इतर नद नदी नाल्यांना प्रेमाने भेटवयास जाणार तो नाला। ठीक है, तो अभी वो दूसरे नदी नालों में चला जाएगा मिलने के लिए, तो मला कसा बुडवील। ठीक है, वो भी तो अपने जैसे मैं भी मिलने जा रहा हूँ तो वो भी मिलने जा रहा है ना, तो ऐसा बोल रहा है वो कि वो भी मिलने जा रहा है तो वो मुझे कैसे डुबाएगा, मैं भी तो मेरे भाई से मिलने जा रहा हूँ, तो मला कसा बुडवील। मी माझ्या भावास भेटण्यास जात होतो, है ना, तो वो भी अपने भाई से मिलने जा रहा था। त्या नाल्या इतकाच उत्साह होतो, उत्साहात होतो, राइट, वो भी उस नाले के पानी जितना ही उत्साह में था, तो वो जैसे उड़ी मार मार के पानी जा रहा था वैसे ये भी जा रहा था। धावपळ करीत होतो, बस वो भी जैसे भाग रहा था ये भी भाग रहा था वैसे। ते त्या नाल्याप्रमाणेच मीही हृदय भरून घेऊन जात होतो। वो जैसे एकदम भर भर के जा रहा था, मैं भी अपने दिल में उत्साह भर के जा रहा था। रस्त्यातील खडी वर आली होती। ठीक है, तो रास्ते पे जो खड़ी होती है ना, जो पत्थर जैसा पूरा होता है, वो पत्थर ऊपर आ गया था। सुयासारखे दगड पायांना खुपत होते, तो उसमें जो टुकीले पत्थर थे पतले पतले, वो उसके पैर में चुभ रहे थे। परंतु माझे तिकडे लक्ष नव्हते, लेकिन उसकी तरफ मेरा लक्ष्य ही, उसका ध्यान ही नहीं था। आधार अंधार होण्यापूर्वीचा घरी जाण्याची धडपड चालली होती। ठीक है, अंधेरा होने से पहले घर पे पहुंच जाओ, वो उसका मन में चल रहा था। परंतु वाटेतच अंधार पडला। लेकिन फिर क्या हो गया कि रास्ते में ही अंधेरा गिर गया। कडाड कडाड आवाज गरजत होते, मतलब बिजली बिजली खड़कने का आवाज़ खड़गड़ खड़गड़ है ना, वो सब आने लग गया। विजा चम चमचम करत होत्या, बिजली जो है चमचम कर रही होती है, राइट। खलखल पानी वाहत होते, पानी का जो आवाज़ है वो खलखल खलखल करके वो भी उसको लग रहा था। त्या पंचमहाभूताच्या नाचातून मी चाललो होतो। अब है ना, बारिश हो रही है, हवा बह रहा है, है ना, तो वो सारी चीज़ों को अनुभव करते हुए वो चल रहा था। शेवटी एकदाच मी घरी आलो, बस जैसे ही फिर मैं एक बार घर पहुंच गया। ओला चिंब होऊन गेलो होतो। ठीक है। आई मी बाहेरून हाक मारली, मैंने बाहर से आवाज़ लगाई। हवेत फार गराटा आलेला होता, हवा बहुत जोर से चल रहा था। वडील सध्या संध्या करत होते व आईने शेगडीत निखारे शेकण्यासाठी दिले होते। ठीक है, तो कैसे मम्मी जो है अपना खाना बनाने के लिए आग लगा रही थी और पिताजी जो है पूजा पाठ कर रहे थे। अन्ना आला, आई अन्ना, अन्ना मतलब पिताजी को वो लोग अन्ना बोलते हैं। ठीक है, आई अन्ना धाकट्या भावाने दार उघडले। ठीक है, छोटे भाई ने दरवाज़ा खोला। सॉरी, अन्ना आला मतलब ये बड़े भाई को बोल रहा है कि अन्ना आला, आई अन्ना। ठीक है, तो मम्मी को उसने बोला कि अन्ना आया है और छोटे भाई ने फिर दरवाज़ा खोला। दोघे लहान भाऊ भेटले। ठीक है, तो दोनों छोटे भाई मिल गए। इतक्या पावसातून श्याम कशाला आलास, सारा भिजलास ना। क्या इतने पाउस, इतने बारिश में तू कैसे आया, क्यों आया, पूरा भीग गया है ना। आई विचारू लागली। ठीक है, मम्मी ने पूछना शुरू कर दिया। सोंडे घराच्या पायाला पाणी नव्हते का रे, वडिलांनी विचारले। ठीक है, तो वो जो नदी था उसमें पानी नहीं था क्या, वो ऐसा पूछ रहे हैं पिताजी ने।
हो, परंतु मी आलो कसातरी. मी म्हटले. त्या दिवशी एक बाई वाहून गेली हो त्यातून. वडील म्हणाले. ठीक है, नहीं वो पानी तो था लेकिन मैं उसमें से कैसे भी आ गया. और फिर पिताजी ने बोला उस दिन एक औरत उसमें बह गई थी. बरे ते बरे ते कपडे काढ, काढत पाण्याने अंघोळ कर आणि आई म्हणाली. ठीक है, तो चलो ठीक है, अभी अपना कपड़ा उतारो, गीला वाला जो कपड़ा है, और अच्छे से नहा धो के तैयार हो जाओ, मम्मी ने बोला. मी अंघोळीस गेलो. धाकट्या भावाने माझे लहानसे घाटोडे सोडले. ठीक है, और फिर जो छोटा भाई था वो वहाँ से उसको छोड़ाया. लहान मुलांना सवयच असते, है ना, वो जो लाया उसने उसको खोला उसने. और जो है छोटे बच्चों को आदत रहती ना, कुछ भी लाएगा तो उसको पहले खोल के देखना. त्यांना वाटत असते की काहीतरी आपल्यासाठी आणलेले असेल. तर उन उनको क्या लगता है कि हाँ चलो मेरे लिए कुछ लाया होगा. परंतु मी माझ्या भावडास काय आणणार, कोणता खाऊ आणणार, कोणते खिल <coughs> कोणते खेळणे आणणार, कोणते रंगीत चित्राचे पुस्तक देणार. मी गरीब होतो, परंतु माझ्या भावास त्या गाठोड्यात काहीतरी सापडले. ठीक है, है ना. उसको लगा कि अब मैं मेरे भाई को क्या दे सकता हूँ, क्या ला सकता हूँ मेरे भाई के लिए, कुछ अच्छा खाने के लिए नहीं ला सकता, खेलने के लिए नहीं ला सकता, अच्छी जो किताबें होती है रंग रंगीली वो नहीं ला सकता, क्योंकि मैं गरीब था. लेकिन मेरे भाई को उस थैली में कोई चीज़ मिली. त्यात कोट सापडला, उसको उसमें कोट मिल गया. नवीन कोट, नया कोट मिल गया. तो कोट न नव्हता, ते हृदय होते, ते प्रेम होते, ती आईची फलद्रुप झालेली शिकवण होती. ठीक है, वो कोट नहीं था, वो क्या था, भाई का दिल था, वो प्यार था अपने भाई के प्रति, और वो एक माँ की जो शिक्षा थी, वो सीख थी, वो कोट. अन्ना, हा लहानसा कोट कोणाचा? फिर उसने पूछा, भाई ये छोटा सा कोट किसका है? हा नवीन कोट कोणाला रे? है ना. धाकटा भाऊ कोट घेऊन माझ्याजवळ येऊन विचारू लागला. ठीक है, फिर छोटा भाई जो है उसके पास आकर के वो पूछने लगा कि ये जो कोट है वो किसका है.
मग सांगेन, घरात जा घेऊन, मी म्हटले. ठीक है, जा घर में जा, मैं अभी बताता हूँ तुझे. आई हा बघ कोट, हा काही अण्णाच्या अंगाचा नाही, हा मला आणला होय आहे आई. ठीक है, फिर क्या हुआ कि वो बच्चा भाई उसके मम्मी के पास गया और उसने पूछा, उसने बोला कि ये तो भाई के साइज़ का नहीं लग रहा है, बड़ा लग रहा, बड़ा नहीं, नहीं है उसके जितना, ये छोटा है, तो ये मेरे लिए होगा. धाकटा धाकटा भाऊ आईला विचारू लागला. फिर वो छोटे, छोटा भाई जो है मम्मी से पूछने लग गया. आईने कोरडे धोतर दिले. मी चुलीजवळ शेकत बसलो. ठीक है, तो वो जो आग था वो लगाया और वो वहाँ नज़दीक बैठ करके सेकने लग गया गर्मी से. आई म्हणाली, श्याम हा कोणाचा कोट? फिर मम्मी ने बोला कि ये किसका कोट है? मोरू जोशांकडे का रे द्यावयाचा आहे. कपातल्या मुखाने पाठविला असेल, वडील म्हणाले. ठीक है, किसी और का कोट उन्होंने भेजा होगा और ये लेके आके आया होगा, ऐसा उन्होंने बोला. नाही, हा मी पुरुषोत्तमसाठी शिवून आणला आहे. उसके छोटे भाई का नाम क्या है? पुरुषोत्तम. पुरुषोत्तमसाठी शिवून आणला आहे, मी म्हटले. फिर उसने बोला नहीं, ये किसी और का नहीं, ये पुरुषोत्तम के लिए मैंने सिलवा के लाया है. पैसे रे कोठले? कोणाचे कर्ज काढलेस का फीचे धड धवडलेस? वडिलां वडिलांनी विचारले. ठीक है, क्या किया तूने, पैसा कहाँ से आया तेरे पास और किससे कर्ज लिया, ऐसा सब उन्होंने पूछा. कोणाच्या पैशांना हात तर नाही ना ला लावलास? ठीक है, कहीं से किसी और के पैसे को तो हाथ नहीं लगाया ना, ऐसे उसके पिताजी ने बोला. आईने कातर स्वरात विचारले. ठीक है, आई एकदम थोड़ा सा हल्के स्वर में पूछा उन्होंने. आई, मी कर्ज काढले नाही, चोरलेलेही नाहीत, फिचेही खर्चिले नाहीत, मी म्हटले. ठीक है, ना मैंने चोरी किया ना मैंने किसी और के पैसे को हाथ लगाया, ऐसा मैंने बोला. ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है ना आपको ये चैप्टर? वेरी गुड. तो एक और पेज है इसका, राइट right, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और अपने सारे दोस्तों को ये चैप्टर का, ये पेज का एक्सप्लेनेशन भेज दीजिए। और ये जो एंड पे अभी लिंक आएगा वहाँ पर आपको इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे, तो उस पेज को विजिट करिए और सारे क्वेश्चन आंसर्स वहाँ पर आप देख सकते हो। मैं आपको क्वेश्चंस और आंसर्स भी एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन वहाँ पर आप क्वेश्चन आंसर्स देख सकते हो हमारे वेबसाइट पर, राइट। तो इसी तरीके से हम आगे के चैप्टर को भी पढ़ेंगे। All the best.